एक प्रश्न ये पूछा जाता है कि हमास के आतंकी इन सुरंगों का इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन गाजा पट्टी में रहने वाले रिहायशी यानी कि आम नागरिक, उनको इन सुरंगों में क्यों नहीं शरण दी जा रही है? ये बहुत बड़ा प्रश्न होता है जो कि कई लोग पूछ नहीं रहे हैं, कुछ लोग पूछ रहे हैं। वहीं हिजबुल्लाह, हूती, हमास, इन सब के पीछे ईरान का हाथ है, इसके बारे में दावा ये किया जा रहा है। और खासकर अमेरिका की मौजूदगी की वजह से ईरान खुलकर जंग में नहीं उतर रहा है, लेकिन उसने हिजबुल्लाह और हूती जैसे मिलिशिया ग्रुप के जरिए युद्ध में अमेरिका को उलझाए रखने की प्लान बनाया है, ऐसा दावा किया जा रहा है। देखिए, इजरायल के बाद अमेरिका का दावा है कि हमास भी ईरान के इशारे पर ही युद्ध कर रहा है और उसने युद्ध भी ईरान के इशारे पर ही हमास ने युद्ध शुरू किया। इजरायल के खिलाफ युद्ध छेड़ा, इजरायल के खिलाफ प्रॉक्सी वॉर हुती लड़ रहे हैं और हिजबुल्लाह शुक्रवार को युद्ध का प्लान ऐलान करेगा। इस शुक्रवार को उसे ब्लडी फ्राइडे कहा जा रहा है कि बहुत बड़ा ऑफेंसिव शायद लॉन्च हो जाएगा। तो यही बात यह भी कही जा रही है कि जब लेबनान में बेरूत में मीटिंग हुई थी इन तीनों संगठनों के नेताओं की, तो उसमें ईरान का भी वहां इन्वॉल्वमेंट था, ईरान की तरफ से भी वहां पर लोग पहुंचे थे जो सक्रिय थे और इशारा एडवाइस कर रहे थे। यानी ईरान सामने तो नहीं आ रहा है, लेकिन पूरा गेम प्लान यहीं से सेट हो रहा है ईरान से। यह दावा अमेरिका और इजरायल युद्ध के पहले दिन से करते आ रहे हैं। मतलब ये कि इजरायल के खिलाफ जिन विद्रोही या कहें आतंकी संगठनों ने युद्ध छेड़ रखा है वो सिर्फ मोहरे हैं और इन मोहरों को कंट्रोल कर रहा है ईरान। ईरान किसके इशारे पर और किसके साथ मिलकर यह खेल रच रहा है, वो भी समझने वाली बात है। इस वक्त बड़ी खबर आ रही है, इजरायल लगातार हमास के कई इलाकों पर ताबड़तोड़ एयर स्ट्राइक कर रहा है। आधी रात को अचानक धमाकों की आवाज से गाजा दहल उठा और यह सिलसिला पूरी रात चलता रहा है। इस हमले के बाद का एक वीडियो भी अब सामने आया है जिसमें गाजा का आसमान धुएं से भरा दिखाई दिया। ये वो तस्वीरें हैं आप देख रहे हैं, जैसे कल नीरज ने यहीं अखाड़ा में लाइव दिखाया था कि किस तरह से गाजा पट्टी पर रिहायशी इलाकों के बीच हमास के ठिकानों पर अटैक किया जा रहा है। अब लाइव तस्वीरें आ रही हैं जहां साफ हमले के बाद धुआं उठता हुआ दिखाई दे रहा है। बार बार जैसे ही एयर स्ट्राइक होता है तो मलबे के वजह से, एक्सप्लोजन की वजह से धुआं उठता है काफी सारा और उसके बाद फिर वो वापस सेटल होता है और फिर ये रिहायशी इलाके दिखते हैं। इन रिहायशी इलाकों के बीचों बीच ऐसे जगह है जो हमास के ठिकाने हैं जिस पर इजराइल का दावा है कि वो पिन पॉइंट स्ट्राइक कर रहा है। जैसे आप देख रहे हैं आसपास की बिल्डिंगों को टारगेट नहीं किया गया, लेकिन एक पिन पॉइंटेड स्ट्राइक। इजराइल हमेशा से यही कहता आ रहा है कि हमास ने अपने सारे कमांड सेंटर्स, ठिकाने 11,000 से ज्यादा जिन्हें ध्वस्त कर दिए गए हैं 7 अक्टूबर के बाद से पिछले 28 दिनों में, वो सब रिहायशी इलाकों के बीचों बीच हैं।
और वहीं जंग के बीच हिजबुल्लाह की ओर से एक बड़ी तैयारी की खबर है। हिजबुल्लाह चीफ कल यानी शुक्रवार को एक संबोधन करने वाले हैं। यह संबोधन इजरायल युद्ध के बीच यह पहली बार होगा जब हिजबुल्लाह चीफ अपना संबोधन देने जा रहा है। लेबनान की जमीन से हिजबुल्लाह अब तक इजरायल पर छोटे बड़े हमले करता रहा है, जिसको कि छोटे बड़े शूट एंड स्कूट स्ट्राइक्स कहे जा सकते हैं। लेकिन अब शुक्रवार के संबोधन के बाद यह साफ होगा कि हिजबुल्लाह जंग में पूरी तरह से उतरेगा या नहीं, इस युद्ध के मायने बदलेंगे या नहीं। हिजबुल्लाह चीफ के संबोधन पर इजरायल के साथ साथ अमेरिका की भी नजरें गड़ी हुई हैं। अखाड़ा में लेंगे एक छोटा सा ब्रेक।